नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों, भारत की प्राइवेट डिफेंस कंपनियां भारतीय सेनाओं के लिए कितना ज़्यादा दमदार काम कर सकती है, इसका एग्जाम्पल आप सबको हाल ही में देखने को मिला था, जब हमारी टाटा डिफेंस ने 56 C two nine five aircraft की जो डील है उसको 22,000 करोड़ यानी कि ऑलमोस्ट ढाई बिलियन यूएस डॉलर में इतनी जल्दी फाइनल किया। यहाँ पर जो समय है वो भी काफ़ी ज़्यादा कम लगा, पेपर ऑलमोस्ट ना के बराबर था और अब इन एयरक्राफ्ट का जो निर्माण है वो भी भारत में शुरू हो चुका है। वहीं पर अगर आप भारत की सरकारी डिफेंस कंपनियों को देखते हैं तो वे यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा टाइम लगाती है, डील को साइन होने में भी काफ़ी ज़्यादा समय लगता है। इसके बाद जो पेपर वर्क होता है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा समय लग जाता है और लास्ट में आते आते जब तक भारतीय सेनाओं को उनके वेपन की डिलीवरी स्टार्ट होती है तो तब तक काफ़ी ज़्यादा जो समय है वो लग चुका होता है। तो यहाँ पर भारत की प्राइवेट कंपनियों के सक्सेस को देखते हुए हमारी जो भारतीय वायुसेना है तो उन्होंने यहाँ पर फैसला किया है कि उनकी जो 114 एयरक्राफ्ट की MMRCA 2.0 या फिर MRFA Deal होगी तो उसको वे प्राइवेट कंपनियों के माध्यम से करना चाहते हैं। तो दोस्तों, अगर हम 114 राफेल fighter jet को खरीदते हैं तो यहाँ पर इस डील की जो कॉस्ट है तो उसका एस्टिमेट लगाया जाता है लगभग 20 बिलियन यूएस डॉलर। लेकिन पास्ट में कई सारी ऐसी रिपोर्ट्स आ चुकी है जहां पर बताया गया है कि सबसे पहले तो भारत के जो राफेल होते हैं वे इंडिया स्पेसिफिक चेंजेस के साथ में आते हैं और इसी कारण से अगर आप भारत के rafale fighter jet को देखते हैं दूसरे कंट्रियों की राफेल से तो उनसे आपको ये कहीं ज़्यादा एडवांस देखने को मिलेंगे। हमने जब 36 rafale fighter jet भी खरीदे थे तो उनमें लगभग 14 जो इंडिया स्पेसिफिक चेंजेस है उनको कराया था और इस डील की जो कॉस्ट है वो भी काफ़ी ज़्यादा आई थी। सबसे पहले तो ये हमारी पहली डील थी, इसके कारण इस डील की जो कॉस्ट है वो ज़्यादा थी। इसके बाद हमने यहाँ पर जो इंडिया स्पेसिफिक चेंजेस कराए थे तो वे भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली थे। तो यहाँ पर अगर हम जो और राफेल लेते हैं तो उनमें भी जो इंडिया स्पेसिफिक चेंजेस है उनको कराया जाएगा। इसके बाद हम राफेल के एफ फोर वेरिएंट को लेंगे जो कि एफ थ्री वेरिएंट से यहाँ पर महंगा होगा और इनकी जो असेंबली लाइन है उसको भारत में शिफ्ट कराते हैं तो हर एक राफेल की जो कीमत है वो हमको 100 मिलियन यूएस डॉलर से भी ज़्यादा पड़ेगी, जो कि यहाँ पर एक एफ थर्टी फाइव से भी ज़्यादा होगी। और यहाँ पर ये डील जो है बड़ी आसानी से 25 से लेकर के 26 बिलियन यूएस डॉलर तक जा सकती है, जबकि हमारा जो एस्टिमेट है वो पास्ट में 18 से लेकर के 20 बिलियन यूएस डॉलर के आसपास का रहा है। तो फ्रांस की दसॉल्ट कंपनी और हमारी जो रिलायंस इंडस्ट्री है तो इनके बीच जो इंगेजमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा है और इसी के कारण 2022 के एंड या फिर 2023 की शुरुआत में दसॉल्ट और जो रिलायंस इंडस्ट्री है ये दोनों मिलकर के राफेल के लिए जो सर्विस सेंटर है उसको बना लेंगे। तो इन दोनों कंपनियों के इस इंगेजमेंट के कारण अनुमान लगाया जाता है कि बहुत जल्द ही दसॉल्ट और हमारी जो रिलायंस इंडस्ट्री है इनके बीच एक जॉइंट वेंचर सेटअप हो सकता है, जहां पर जो राफेल की असेंबली लाइन है वो भारत में शिफ्ट होगी और ये असेंबली लाइन एक महीने में दो राफेल और पूरे साल में लगभग 24 राफेल fighter jet को बनाने में सक्षम होगी।
और ये जो प्रोडक्शन रेट है ये फ्रांस के प्रोडक्शन रेट के बराबर होगा। तो यहाँ पर इस जॉइंट वेंचर को नाम दिया जा रहा है डी आर ए एल, यानी कि दसॉल्ट रिलायंस एरोस्पेस लिमिटेड। तो यहाँ पर जो 51% से ज़्यादा के जो शेयर हैं वे रिलायंस इंडस्ट्री के पास रह सकते हैं और लगभग 49% के जो शेयर हैं वो फ्रांस की दसॉल्ट कंपनी के पास रहेंगे। और इस सब के बीच जो दसॉल्ट है उनका भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट है। उनका इंटरेस्ट यहाँ पर यह है कि अगर उनकी असेंबली लाइन भारत में शिफ्ट होती है तो इसी असेंबली लाइन से जो एशिया के ऑर्डर हैं उनको भी वे पूरा करने में सक्षम होंगे और उनके बाकी के जो एक्सपोर्ट ऑर्डर हैं उनको भी यहाँ से पूरा किया जा सकता होगा, जिससे कि उनकी जो ओवरऑल कॉस्ट है वो भी यहाँ पर कम होगी और इससे भारत की जो आवश्यकता है उसको भी पूरा होने में मदद मिलेगी। तो अगर भारत इस डील को फाइनल करता है तो इसमें हम राफेल के एफ फोर वेरिएंट को लेंगे और थर्टी सिक्स एफ थ्री वेरिएंट हमारे पास पहले से मौजूद है। तो ऐसे में भारत डेढ़ सौ राफेल को ऑपरेट करने वाला एक बड़ा देश बन जाएगा, जो कि फ्रांस के बाद सबसे ज़्यादा राफेल फाइटर जेट को ऑपरेट करता हो। तो इसी के कारण हमको इस डील के माध्यम से जो टेक्नोलॉजी है वो भी मिल सकेगी, जिसका इस्तेमाल हम तेजस एम के टू, टेडी बी एफ और साथ में एम का जैसे फाइटर जेट के अंदर भी कर सकेंगे। इस डील से भारतीय वायुसेना को लगभग जो छः स्क्वाड्रन है वे मिलेगी, जिससे कि जब तक हमारे खुद के फाइटर जेट नहीं आ जाते हैं तब तक भारतीय वायुसेना की जो कैपेबिलिटी है उनके साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा। तो दोस्तों बाकी तो इस सब के ऊपर आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ में अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।
हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा, अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा, अब तो होना है वही जो बनाए जाना।